आप कान्पूर में मंगलवार को नगर आयुक्त और भाजपा नेता के मीच बहेंस हो गई दे लाइफ टीवी सच सबसे आगे नमस्कार दे लाइफ टीवी आप देख रहे हैं आपके साथ मैं हूँ आदितिकुमार उत्तर प्रदीश के कान्पूर जिले में भारती जनता पार्टी के नेता को बतसलूकी करना महगा पड़ गया और वो बतसलूकी की गई थी नगर आयुक्त से और नगर आयुक्त ने आदेश दिया उसके बाद गार्ड ने भारती जनता पार्टी के नेता को ऐसा घसीटा कि आज तक आपने भारती जनता पार्टी के नेता की इतनी बेज़ती भरा वीडियो नहीं देखा होगा घसीट घसीट के उसे बाहर निकाला गया पूरा माजरा क्या है वो हम आपको बताएंगे, मामला कहां का है, कौन कौन इसमें शामिलता, कौन भाजपानेता, सब कुछ आपको बताएंगे लेकिन पहले ज़रा आप इस वीडियो पर नजर डाल लीजिए इस वीडियो को ध्यान से देखिया कि इसमें भारती जनता पार्टी के नेता को कैसे घसीटा जा रहा है। कानपूर में मंगलवार को नगरायुक्त और भाजपानेता के बीच बहस हो गई। मामला जब बढ़ने लगा तो नगरायुक्त की सुरक्षा में तैनात कर्मियों ने पहले तो भाजपानेता को आफिस के बाहर किया और उनके नहीं मानने पर घसीटते हुए गेट के पास तक ले गए। इस दोरान सुरक्षा कर्मियों ने भाजपानेता को गाली भी दी अब ये हाई वोल्टिश ड्रामा हुआ इस मसले को लेकर भारती जन्ता पार्टी के नेता की इतनी थू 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 इतनी बेज़ती आज तक नहीं हुई थी जो इन तस्वीरों में देखा जा सकता है किस तर बत्तलुकी की तो गसीटते हुए नगर निगम से बाहर कर पुलिस को सौब दिया हर मंगलवार की सुबह दस से दो के बीद संभो पोर्टल खुलता है इस बार भी नगर निगम के मीटिंग ओल में फरियादियों के शिकायते सुनकर दर्ज की जा रहे हैं यानि जो संबो पोर्टल है वो खुलता है उस समय आप जा सकते हैं अपनी शिकायते नगर निगम में दर्ज करा सकते हैं शिकायतों का निस्तारण करने के लिए अधिकारियों को निर्देशित किया जाता है सारे अधिकारी हॉल में ही तब बैठे हुए थे इसी बीच नगर आयुक्त शिव शरपा जियन कुछ देर के लिए अपने कक्ष में किसी काम से गए तो फरियादी वा भाजपा नेता जो है फरियादी वा भाजपा के पूर पदादिकारी कपिल गुपता भी कक्ष में गुज गए एक कबजे की शिकायत का निस्तारण कक्ष में ही करने को फोरण कहा मतलब आधेशित करने लगे कि ये जो निस्तारण है इस कबजे का निस्तारण आप फौरण करिये मतलब ततकाल प्रभाउकसाथ करने का आधेश देने लगे नगार आयज ने का कि मीटिंग हॉल में ही चलिए वहीं आकर निब्टारा करता हूँ पोर्टल पर दर्ज भी वहीं पर होगा इसकी जानकारी शासन को भी भेजनी होती है यानि जो नियमत कारवाई थी वो नगार आयज ने बताई कि भाई आप पहले देखो आप आए हो तो चलिए वहीं हॉल में बैटी है मंदर कक्ष में है भी आप बाहर जाएए वहीं पर उस बाहर बैटे गार्ड शोर सुनकर भीतर गए और धक्का देते हुए कपिल को कक्ष से बाहर कर दिया जिस तरही एक बत्तमीजी वहाँ कपिल नाम के जो भारती जनता पार्टी के नेता है वो कर रहे थे नगर आयुत से तो नगर आयुत ने उन्हें बाहर गार को बलाया और बाहर पिकवाया कपिल गुपता कक्ष के बाहर ही बैट गया और नारेबाजी के साथ हंगामा करना शुरू कर दिया दरजल भारती जनता पार्टी के नेताओं की यह बानसिक्ता होती कि किसी भी चीज़ को लेकर वो हंगामा करेंगे उतपात मचाएंगे तो उससे मसला हाल हो जाएगा लेकिन यहां ऐसा कुछ भी होता हुपर नहीं दिखाई दिया किया ट्रेकर की टीम और गार्डों ने वहां से चले जाने को कहा मगर नहीं माने कहा कि यहां चले जाएए लेकिन माने नहीं आगिरकार हाथ पैर पकड़ कर घसीटे हुए परिसर से बाहर कर दिया पहले तो कच्छ से बाहर किया गया, थोड़ी धक्का मुक्की हुई, कम बेज़ती हुई थी लेकिन पिर बाहर जब जाकर वो हंगामा करने लगे तब और ज़्यादा बेज़ती हो गई फिर गार्ड और जो वहां की टीम थी, जो वहां की वेवस्था को बनाए रखने वाली टीम होती हुई, उसने पकड़ा इनका पैर और घसीता शुरू कर दिया जैसा कि आपने वीडियो में देखा सूचना पर फिर पुलिस भी आ गई, सियो समेथ सुरूप नगर थाने के पुलिस पहुंची और कपिल को अपने साथ ले गई, यहां बीस मिनट तक पूच्टाच के बाद उनको घर बेज दिया गया, थाने महरासत में भी ले लिया गया तुने, और बीस मिनट के उसे पू संख्या बढ़ गई है, वे कुछ ऐसा करना चाहते हैं जिससे हाइलाइट हो, नगर निगम मुख्याले से लेकर जोनल, कार्यालियों और वार्डो तक में ऐसे नेताओं की संख्या में एज़ाफा हो गया है, नगर आयुक्त श्यू श्रनपा जीयन का कहना है कि कापिल गु जो सौपी गई है, साथ दिन में रिपोर्ट भी मागी गई है, साथ दिन में रिपोर्ट में सब्मिट करना है, कि काकिग्कार क्यों बद तमीजिय की गई है। पता नहीं है रेपोर्ट मांगने पर उखड गए गार्ड बलवा कर बाहर कर दिया गार्डों ने डेल सो मीटर तक घसीटा बाद में पुलिस ले गई लगबादे गंटे के बाद छोड़ दिया तो ये व्रथा उनकी थी मतलब दोनों पक्षों को हमने आपको बता दिया दोन कानपूर में नगर आयट से होई कहा सुनी कर्मचारी बोले बहुत नोटंकी करता है दरसल वो 30 मिनट तक बाहर बैटकर हंगामा करते रहे और घटना के देर वा सतीश महाना से मिलने के लिए लखनो रवाना भी हो गया है मतलब वो नेता आप सतीश महाना से मिलने भी गया ह बड़े नेता शुकायत करें कर देखो हमारी बड़ी बेसती हुई है नगर आयूत काराले में हांगामा करने पहुँचे थे वहाँ अपनी नेता गिरी चटकाने पहुँचे थे लेकिन वहाँ नेता गिरी चटकाने की बजाए मेरी बेसती हो गई है बाजपा नेता काबिल पुलिस ने पुलिस बुज़े ले गई वहाँ पर जो गाड थे उन्होंने बत्तमीजी की नगरायुक ने बत्तमीजी की तर असली हकीकत ये है कि भारती जंता पार्टी के नेता सत्ता का रॉप दिखाते हुए नगरायुक के कारेयलरे में गए और बत्तमीजी करने लगी उन्होंने इस तरीके काम किया अब जरा हैं कौन जरा इसमें भी अब समझ लीजिए दसर भाजपा नहीं था ये कपिल गुपता 2017 में सूटर गंजवार्ड से भाजपा के टिकट पर पारसर चुनाओ लड़ चुका है कपिल गुपता ने बताया साथ दिन बाद रिपोर्ट सोंपी जाएगी क्या कुछ होगा लेकिन फिलाल तो भारती जन्ता पार्टी के नेता की करकिरी हो गई है कायजे से सरूप नगर एसो राजपार सर्मा ने बताया कि मामले में नगर निगम की तरफ से कोई तहरीर नहीं मिली है ऐसे में कपिल गुपता को पूछता ऐसके बाद छोड़ दिया गया तहरीर मिलने के बाद कारिवाई कीजेगे नगर निगम की तरफ से कोई शिकायत ठाने में दर्ज नहीं कराई गई है अगर दर्द कराई जाती है तो पुलिस इस पर कारिवाई करती है फिलाल पुलिस ने अभी तक इस पर कोई कारिवाई नहीं किया ऐसा बताया जा रहा है मामले में नगर आयुक्न बताया कि उनकी मैंने पूरी बात भी सुनी चुकि शासन के निरदेश पर मंगलवार को संभो पोर्टल के देश शिकायते सुनी जाती इसलिए हमने सुनी मैंने उनसे कहा कि बगले कमरे में संभो पोर्टल शिकायत दर्च करा है मैं भी वहीं पहुँचना हूँ वहीं पर पूरी समस्या का समाधान कर दूँगा इसके बाद भी वो नहीं माने और आफिस में चिलाने लगे जब चिलाने लगे तब मजबूरन जो है गाड को बलाना पड़ा और ये सब करना पड़ा जो वीडियो पे आपने देख दलाइफ टीवी को और आमने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब ज़रूर करिए वेल आइकन दबाई ताकि सच खबर आप तक पहुंचती रहें नमस्कार दलाइफ टीवी सच सब से आगे